Hey everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing absolutely fine. तो आज की हमारी रेसिपी है मूंग दाल का हलवा। जैसा कि आप सबको पता ही है, होली आने वाली है तो त्योहार पे मिठाइयाँ बनना तो बहुत लाजमी होता है और मूंग दाल का हलवा एक ऐसी चीज़ है जो सबको बहुत पसंद आती है। तो आज की हमारी यही रेसिपी है और चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम तैयार करेंगे अपनी मूंग दाल और उसको हमें प्रिपेयर करने के लिए चार पाँच घंटे भिगो के रखना पड़ेगा। तो ये मैंने एक कप मूंग दाल ली है, इसको मैं अच्छे से तीन चार बार धो लूँगी और फिर हम इसको भिगो के रखेंगे। तो मैं इसको वॉश कर लेती हूँ एक बार। तो ये देखिए दाल मैंने धो ली है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। इसको दाल से आधा इंच के आसपास ऊपर आप पानी रखिए और मैं इसको चार पाँच घंटे भिगोऊंगी। चार पाँच घंटे में दाल बहुत अच्छे से भीग जाती है और अच्छे से फूल जाती है। अदरवाइज़ मूंग की दाल को दो घंटे भी इनफ होते हैं। अगर आपके पास कम टाइम है तो दो घंटे बहुत है, आप उसको ऐसे कर लीजिए। तो मैं इसको छोड़ दूंगी अभी चार घंटे के लिए। तो अभी चार घंटे हो चुके हैं। Let's check out our moong dal. तो ये देखिए दाल फूल के एकदम ऊपर आ चुकी है और काफ़ी अच्छे से भीग चुकी है। मैं एक दाना आपको ऐसे तोड़ के दिखा देती हूँ। देखिए तो ये बहुत अच्छे से भीग चुकी है। अभी इसका ये पानी निकाल देंगे और एक दो बार और वॉश कर लेंगे ताकि सारा ये वाइटनेस और स्टार्च सा है ये निकल जाए और फिर हम इसको पीसेंगे। तो मैं इसको निकाल देती हूँ पानी को और फिर इसका एकदम फाइन पेस्ट बनाना है हमें। और पानी कम से कम अगर आप ना यूज़ करें उतना ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि आप जितना इसमें पानी यूज़ करेंगे उतना दाल को पकाने में आपको ज़्यादा टाइम लगेगा और मेहनत लगेगी। तो ना के बराबर पानी यूज़ करके हमें दाल पीसनी है। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लिया और मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं किया। और आपको भी कोशिश करनी है कि आप कम से कम पानी यूज़ करें और बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाएं, क्योंकि जितना आप उसको ज़्यादा जल पानी डालेंगे उतना फिर उस पानी को जलाना और दाल को भूनना उतना ही डिफ़िकल्ट हो जाएगा। तो अभी चलिए अपनी दाल को रेडी तो है ही, अपना हलवा बनाना शुरू करते हैं। तो ये मैंने लिया है एक कप घी और इसमें मैं डालूंगी ये एक चम्मच बेसन का। और अब इस बेसन को जब तक थोड़े सी इसमें खुशबू आने लगे और हल्का सा ब्राउनिश कलर होता है तब तक हम इसको भून लेंगे। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। बेसन से क्या होता है आपके हलवे का कलर काफ़ी अच्छा आता है। तो ये देखिए अभी इसका कलर गोल्डन ब्राउन हो चुका है और हमारा बेसन भुन चुका है अच्छे से। अब इसमें डाल देंगे अपनी दाल जो हमने पीसी थी। थोड़ा सा केयरफुली, घी उछलेगा अगर आपने ऊपर से डाल दिया तो थोड़ा सा ध्यान से। और अब अपनी दाल को हमें भूनना है। तो ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टास्क है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तकरीबन आपको एक घंटा लग जाएगा बनाने में।
सिर्फ दाल को भूनने में। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे आराम से हमें दाल भूननी है। अच्छे से घी मिक्स कीजिए। एक क्या होगा, शुरू में ये इकट्ठा होगी और उसके बाद बिल्कुल जब तक एकदम दाना दाना अलग नहीं हो जाए, जैसे सूखी सूजी होती है, तब तक हमें इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए भूनना है। तो एकदम आपकी बाइसेप्स की एक्सरसाइज हो जाएगी, ऐसे करके हमें इसे भूनना है। ये देखिए धीरे धीरे करके ड्राई होती जा रही है। तो इसलिए मैंने पीसते टाइम भी बोला था कि पानी जितना कम हो सके उतना यूज़ कीजिए, क्योंकि पानी आप ज़्यादा डालेंगे उतना ही दाल को पकने में और उस पानी को जलने में टाइम ज़्यादा लगेगा। तो ये देखिए दाल एकदम ऐसे भुरभुरी सी, एकदम ग्रेनी सी हो चुकी है और इसका पानी ऑलमोस्ट जल चुका है। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है और बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पे इवनली पके, ताकि लगातार चलाते हुए भूनना है।
तो ये देखिए कलर इसका गोल्डन ब्राउन हो चुका है, थोड़ा सा चेंज होने लग गया और खुशबू भी बहुत अच्छी आने लगी है। और ये देखिए इसमें घी भी छोड़ने लग गया है। तो दाल हमारी रेडी है। अब इसमें हम डालेंगे दूध एक कप। अगर आप दूध नहीं यूज़ करते हैं तो आप उतना ही उसमें पानी डालेंगे, लेकिन दूध से थोड़ा सा रिचनेस काफ़ी अच्छी आ जाती है, तो I would suggest कि आप दूध डालो। और ये एक कप डाल के दूध इसको अच्छे से लगातार मिक्स करेंगे, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। और प्रॉपरली मिक्स करके दूध एकदम अच्छे से इसके अंदर जेलअप हो जाए, मिक्स हो जाए और खोया सा इसके अंदर ही बन जाए, उतना अच्छे से इसको मिक्स करते रहेंगे। और जैसे घी छोड़ने लग जाएगा ना, तब तक हमें इसको दूध को इसमें पकाना है ताकि इसका अच्छे से मावा इसके अंदर पके। तो लेट्स मिक्स इट वेल. और ये देखिए तो दूध अभी आपको दिख रहा होगा बिल्कुल इसके अंदर मिक्स हो चुका है और बिल्कुल ड्राई हो चुका है ये। अब इसमें डालेंगे इलायची पाउडर और एक चम्मच घी का और डालेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इनको अच्छे से घी को मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे हमारी चीनी और पानी। पानी बिल्कुल बॉइलिंग हॉट डालना है, अच्छे से गर्म करके डालना है, ठंडा नहीं डालना है। तो ये मैंने three fourth cup of sugar लिया है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप एक कप डाल सकते हैं, जितनी आप दाल ले रहे हैं उतना आप मीठा डाल दीजिए। और एक कप मैंने लिया है बिल्कुल गर्म पानी और इसको चलिए अब अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसको हमें पकाना है जब तक हमारा ये halwa घी को ना छोड़ दे। तो इसको चलिए पकाते हैं। और मेक श्योर कीजिए इसमें लम्स नहीं हो। तो हमें लगातार चलाते हुए ऐसे ही इसको पकाना है, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। और अगर आप इसको छोड़ देंगे तो नीचे नीचे हार्ड सी लेयर बन जाएगी और वो जल जाएगी और ऊपर का halwa कच्चा रह जाएगा। तो उस चीज़ का ध्यान रखना है। तो जैसे या ये अभी गाढ़ा है, एक तो चीनी की वजह से इसका कलर थोड़ा सा डार्क और होगा अभी, जैसे जैसे चीनी पकेगी। चीनी का पकना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो दाने से आपके दांत के नीचे आएंगे। और इसको लगातार चलाएंगे ताकि लम्स ना रहे।
तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है और काफ़ी गाढ़ा भी हो चुका है हमारा पानी। ये देखिए जल चुका है अच्छे से और चीनी भी मिक्स हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स, ये optional है, अगर आपको डालना है तो आप डालिए, otherwise you can skip this. तो मैंने थोड़े से बादाम, थोड़े से मैं लूँगी काजू और थोड़े से पिस्ता। इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब इसको लगातार चलाएंगे जब तक इसमें से घी ऊज़ आउट होके ऊपर ना आने लग जाए। और अच्छे से halwa क्या होता है, मूंग दाल का halwa थोड़ा सा ऐसे भुरभुरा सा होने लग जाता है, तो वैसे हो जाना चाहिए, दानेदार हो जाना चाहिए, क्योंकि हमने दाल को पकाने में इतनी मेहनत की थी ताकि वो दानेदार हो, तो वो एंड में दानेदार ही होना चाहिए, उतना हमें इसे पकाना है। तो will keep stirring it continuously ताकि ये नीचे से वो लेयर ना बने और जले नहीं, और इसको लगातार चलाते रहेंगे। ये देखिए अब ये दानेदार होने लग गया है, भुरभुरा सा थोड़ा सा। अगर आपको थोड़ा सा सॉफ्ट पसंद है तो आप पानी 1 कप की जगह 1.5 कप डाल दीजिए, अगर ज़्यादा ड्राई नहीं पसंद है तो। और ये देखिए अभी घी बिल्कुल इसमें अलग सेपरेट होने लग गया है और हमारा halwa बिल्कुल तैयार है। So let me just turn off the flame और इसको निकाल लेते हैं एक बोल में, और ये रेडी है सर्व करने के लिए। तो देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है और बहुत टेस्टी भी बना था। थोड़ा सा ड्राई अगर आपको लग रहा है तो आप इसमें एक्स्ट्रा आधा कप पानी, लेकिन बॉइलिंग हॉट डालना है, ठंडा पानी नहीं डालना है, वो डाल लीजिए। और रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। और अगर आपको होली के लिए कोई स्पेशल रेसिपी चाहिए तो भी आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको कोई स्पेशल रेसिपी चाहिए। And you guys can also check out my Instagram page, link is in the description box below. See you guys super soon, bye bye.